आप सभी कोना मेरा नमश्कार, मेरा प्रणाम, आज काफी दिन बाद लाइव कर रहा हूं, एक बाद फिर से मेरा दिल्या कि आप से बात करूं, और थोड़ा सब रेट कर लेता हूं, इसके बाद मैं आप से बात करूंगा, ज Zooकार, मेरा सबने हां, और एक बात करूंगा, एक जAc़रा वें इसके बात करूंगा कर दो बसिकाह कर दिल्या कर दोंगा हूं, आप जा इसके बातカ है, उजन है बाद। का बात करूंगा हूं जङएके पन। कर दो कि सबसे पहले तो कि आप सभी को मैं धन्यवाद देता हूं कि जिन लोगों ने कि बिठे हुए कठीन समय में मेरा साथ दिया परिवार का साथ दिया जो लोग मुझे जानते हैं जो मेरी दियु भी साधना कर रहे हैं वो जानते हैं कि पिछले कुछ समय से यह तग्यद खराब थी मेरी नॉर्मल तग्यद करोना पॉजिटिव और मैं खुद भी हुआ इसके बाद वाइफ को हुआ भाई को हुआ सबी लोगों को मेरी वज़े से ही हुआ और मुझे एक मेत्र के माध्यम से हो गया कि उस दिन के लिए हॉस्पिटल में भी था टाइम टफ था मगर आप लोग की प्राटना से आप लोग के प्रेम से यह समय कैसे कट गया पता नहीं चला तुब़ा दिक्कत हुई कि बच्चे चोटे हैं मेरे भी चोटा बिटा चार साल का है तो जब हम लोग पॉजिटिव हुए तो बच्चों को जो है कि नानी के आँ भेज दिया मैंने और आप समझ सकते हैं कि चोटा बच्चा चार साल का मां से कि इतना अलग रहता है तो वो चार-पांच दिन काफी डिफिगाई थी हाला कि पांच-छे दिन में ही हम लोग वापस मेगजिब हो गए लेकिन हां पांच-छे दिन यह काफी प हैं इसलिए मैंने कहा कि वह समय कैसे बीट किया पता नहीं चला है जिसके लिए मैं एक बार फिर से आप सबी का दिख से धन्यवाद करता हूं जब ये समय गुजरा जिसक में बेट पर ठे था और बहुती मिक्स्टी फिलिंग्स होती है जयद हर किसी लिए जो भी इस तरह के फेस से गुजरता है खाश और से जो भै का माहुल है आज कल इस के लिए काफ के दिखिकल्ड होता है और जो लोग अभी गुजर रहे हैं उनके लिए कितना critical है कि सबसे पहली बात जो है वो असुरक्षा की भावना की होती है यदि आपके साथ कुछ हो जाता है तो आपके साथ जो लोग जुड़े हुए हैं जो परिवार आपका निर्वर है आपकर उनकी क्या इस्थिति होगी यह सारी चीजें सोच पर इंसान भी काफी तरह की चीजें हावी हो जाती है पिश्वर के दया से मुझे बहुत कठी समय नहीं बिताना पड़ा थोड़ा समय था तीजार दिन का फित्वास अज़्यादा डिफिकल्ट था और ज़्यादा प्राब्लम भी उसमें और आप लोगों के प्यार से आप लोगों के प् कि बिस्तर पर लेटे हुए जब मैं बेड़ पर था तो बहुत महतुपूर बाते याद आई और यह बाते बड़ी नॉर्मल होती हैं हम सब उखे लिए लेकिन यह इतनी इंपॉर्टेंट है कि इनको इग्नोर करना सच मांगिये जीवन की बहुत बड़ी लगती है हम जीवन में बहुत सारे चीजों से गुजरते हैं और अक्सर बेली बेसिस पर चीजों को इग्नोर गर लेते हैं कबिर साब ने का ता कल करे सो आज करे आज करे सो आपकर अलमे पर ले होएगी बहुरी करो लेकर तो बहुत सारी चीजें ऐसी होती है कि हम जीवन में आज कर सकते हैं मगर कि अग्रों कर देते हैं मन पे नियंत्रना होने के हम चीज़े इंग्नूर कर देते हैं हम कल पर टाग देते हैं चीजों को कि इसवाति एक मेरे बेसी कि जीवन में बहले ही छोटी बात हुए या बड़ी बात हो साथ आप जो आज ये कर सकते हैं जो अभी कर सकते हैं उसको कल के लिए मटना कि अधानी है अगले सास आने भी है कि नहीं है तुझ जो भी हो सकता है उसको अभी कर दिया जहां पर आप मजबूर हैं कुछ पर ही नहीं सकते वो तो एक अलग सिच्वेशन हो लेकिन जहां पर भी आप सक्षम है चाहे भले ही वो छोटा सा गाम हो उसकाम में लापरवाही मत करिए यह जो बड़े बुड़ों ने कहा होते कही हैं चाहे हमारे संतों ने कही हो चाहे हमा इन कंक्लूशन पर हमें ध्यान देना चाहिए बहुत छोटी छोटी बाते हैं मगर बहुत इंप्वाटन है काल करें सुआज कर अपनी आत्मा की आवाज पर कांग परो दोईधा को एक तरफ रख कर जो भी आत्मा से आवाज सच्छी आती है उस आत्मा की आवाज पर कांग करें कि रावण के विशे में जो बात आती है अंतिन समय में उन्हें काफी बातें बताई थी लक्ष्मार को नीती से संबंदित और भी बातें जब वो प्रात्ना की मुद्रा में बाद में राम जी की कहने पर उपेचनों के तरफ गए तो उन्हें काफी कि अपना जो चैरिएट है चैरिएट है या जो आपका भाई एक कभी दो कि इनको जो है पहुंचा नहीं चाहिए क्योंकि यह आपको सबसे जर्द पहुंचा सकते हैं कि इनको ignore नहीं करना चाहिए इनको परिशानी नहीं बेरी कोशिश कर देर कर चाहिए जहां तक हो सके एं इसमें केरफुल रहना चाहिए और सम्वेदन्शील भी रहना चाहिए क्योंकि यह कुछ ऐसे जुड़े हुए लोग हैं आज वो चर्याटर का संदर कुछ और हो सकता ह भाई तो भाई ही गाएगा लेकिन यदि किसी कारण वश्रीन से आप डार पाल लेते हैं यह इनको अपना बैरी बना लेते हैं तो आप स्वैम अपने अपको खत्र में आप अब एक बात और भी कही थे उन्होंने मुझे याद है पता निए बात करी लिखी है या शायद मैंने कहीं सुनी थी किसी कथा में की गावन ने कहा था कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं था जो मैं जिन्देगी में कर नहीं सकता था लेकिन काल पर टालता रहा जिसमें से एक इंपोर्टेंट काम था वो स्वर्ग मैसेनी बनाना चाहते हैं लेकिन उन्होंने सोचा कि सब कुस्तों मेरे अधीन है मैं जब चाहूंगा तब बनाते हैं लेकिन वह अंत समय तक उसको टालते रहें अगर पराणे कर्थों में समझें तो यह कितने बड़ी उपलब्दी ही नहीं कितना बड़ा कर्वीनियंस हुदा उन आत्माओं के लिए जो ये मानते हैं कि अजय की संभाव है अगर रावण ऐसा कर पाते हैं जिस्वेक्ति के घुडों के विशेण तपस्या के विशेण शक्ती के विशेण हें हमारे जो कथाये रामायन हो गई या और भी जो कथाये हैं इतना गुर्गान करती हैं देखिए वह एक अंत की बात अलग है कि उन्होंने राम जी से बैड़ लिया गलत कांतिया गलत कांतियों को दंड मिला लेकिन बागी जो अच्छाइयां थी उनकी वह अपने आप में अप्रिशेट करने वाली जो वेक्ति इतना पावरुपुल था ही काल करे सो आज करे सो आज करे सौ शॿ correct कल की लिए कुछ मच पिजब के साथ यॉन्होंने का इतना पावर्फुल होने के बावजूद भी में शब कुछ कह सकता था हएस के बावजूद लाइफ की वैल्यू वो लोग समझते हैं जो लाइफ पर खत्रा देखकर आते हैं वर्तमान जो हालात हैं इस बीमारी के चलते हैं उन्होंने जीवन को देखने का जो एक नजरिया है मेरे हिसाब से बहुत से लोगों का नजरिया परिवर्द किया हुआ खास और से जो लोग इस दोर से गुजर के आये हैं उनको समझने आया होगा कि लाइफ की है हम इस लाइफ में क्या कुछ कर सकते हैं और कितना कुछ हम व्यर्थ करते चले जाते हैं कितना कुछ समय हम बरबाद करते चले जाते हैं गट की चोड़ा में छोटी छोटी बातों पर अपना समय खराब करते रहते हैं गौसिप में हैं इधर उधर में हैं जो लोग अध्यात मारगी हैं जो इश्र मारगी हैं वो समझ सकते हैं कि लाइफ इतनी वैलियोबल है आपके जीवन के एक पल का अगले पल का पता नहीं है और एक पल अगर हो सकते तो वो आपका सिम्रण में देखना चाहिए वाकी चीजे ज़रूरी है अपनी जगे पर आपका जो भी सांसारी करतव है देखिए जब तक जीवि भोगने के लिए यहां पर आये हैं लेकिन भोग के साथ साथ मोक्ष की प्राप्ति के लिए अर्थार्थ यह जो चक्र है इससे अलग होने के लिए आपका प्रयाज जो है वह पूरा इमानदाद होना चाहिए क्योंकि लाइफ का एक एक पल वैल्यू करना सीखने पड़ेग जि लोगों ने जैसे मैं ही अभी करोना से होके आया हूं करना के से निखला हूं कर भी फैमिली के लोग मितिया आएं ऐसी लाखो करोड़ों फैमिली जो इस दोर से गुज़र रही है मैं एक्जाट नंबर नहीं कह सकता हूं लेकिन मेरे खेल से बहुत बड़ी संख्या है जो इस दौर से गुजर रही है वो लाइफ की वैल्यू समझ सकते हैं लाइफ कि इतनी इंपॉर्टेट है कि वैक्ति अपनी जान बचाने के लिए पूरे अपना जो भी रिसोर्सेस है उनको इसकेमाल कर रहा है अपने तरफ से जो भी हो सकता है उसको कर रहा है क्यों कर रहा ह लाइफ वैल्यूबल है लाइफ जीना चाहते हैं इसलिए तो कर रहे हैं लेकिन जब नॉर्मली लाइफ जीने को मिल रही होती है तो हम उसे व्याथ की चीज़ाने का बाते हैं बहुत सारे टेंशन्स लेके बैठे रहते हैं यह नहीं चल रहा वह काम नहीं हो रहा इसमें क काश ये काम पहले कर लिया पता नहीं जीऊंगा कि नहीं जीऊंगा मिश्रा जी फालतों की बाते मुझसे मत पुछा गरिया आप चैट बरी भी पूशते हैं रास्ते पर चलिए अगर आपको अनुभूती नहीं होगी तो आप रास्ता चोड़ें जाएगा जान लेने से रामपश्नो करम přयांस को सामाधी लगी यां नहीं लगीती है इस बास से कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आप रामकृष्ण परमहंस के बताय हुए रास्ते पर चलते हैं और वहां से आपको समाधी मिल जाती है देने अगर सिर्फ आपको यह पता चल जाए कि रामकृष्ण परमहंस को या विवेका लंद को या बागी जो सादू संत् को जितने भी लोगो नहीं बुरा लगने की कोई बात नहीं है मेरे कहने का ताथपर रह यह है को पर गहराई तक ना पहुंचाए तो आप मुझे वापस आके हमेश है ह capita लेकिन अगर आप करेंगे गहराई से कि आपको वापस आने कासर नहीं लेगा değe जिस साधना से मेरे दादा गुरू को समाधी मिल सकती है, उनके शिर भूमानंद को मिल सकती है, उनके शिर जनारदन जी को मिल सकती है, मेरे गुरू डॉक्टर रमेश को मिल सकती है, मुझे मिल सकती है, तो आपको भी मिल सकती है, किसी को भी मिल सकती है, ये इतनी बड़ी ची तो ऐसी कोई बात नहीं है बुरा लगने जैसे कोई बात नहीं है कि मैं चाहूंगा कि जिस रास्ते पर आप चले हैं उसको गहराई से उसको आत्मसाथ करेंगे और यह वक्त है यह जो वक्त चल रहा है है हमारे लिए यह क्या पूरी दुनिया के लिए प्रकित है और इसमें भयाकरांत होना भयाकुल होना भूत लाज़मी वह लिकिन इज की बाद ध्यान लखएगा लाएक भयाकराम्त होना बहुत सब्सक्राइब जो नकारात्मक शक्तियां हो चाहती है क्या लेकिन वही नकारात्मक शक्तियां के पास बहुत थाकत रहेंगे वह जो कुछ भी चलगा रहा है उसके माध्यम से आपको इतना घ्रांत कर देए कि सत्य की ओर आपकी आपकी नजरे नहीं जाएंगी शक्ति की और आपकी नजरे नहीं जाएंगी ताकत की और आपकी नजरे नहीं जाएंगी प्रकाश की और आपकी नजरे नहीं जाएंगी आपकी नजरे जाएंगी भै की और दर की और मौत की और यह हमारी जो प्रक्तिवी का साथवे का आवाम परंतु जो बाहरी ग्रहों से लेकर यहां के ग्रहों तक की शक्तियां जो लगी हुए हैं जो चाहती हैं कि इंसानी चेतना जो है अब अपने उच्चतन धरातल की और बढ़े हम और मनुश्यों की इस्थटी से देवों की इस्थटी में जाएं वो भी अपना पूरा प्रयास करते हैं कि आपको उनका साथ देना होगा अगर इस प्लत्वी की चेतना को आप आगे बढ़ाना चाहते हैं अगर इस पूर्ण चेतना को जी वो तो करना पॉसिबल नहीं होगा पंगर जी वो शायद मुझे दोबारा बनाने पड़ेगी अगर बनाओंगा तो तो मैं कोशिश करूंगा अगर समय लगा तुम्हें बनादेंगा अगर आप चाहते हैं कि संपूर्ण धर्टे की जो चेतना है उसका विकास संपूर्ण मानत्ता की जो चेतना है वो अपने उच्छतम धरातल पर पहुंचे और यह जो भयाकरांत जीवन हम जी रहे हैं इससे अगर हम उपर उठें तो हमने हैं मत दिखानी हो इन कठिन यह भी डर को छोड़कर शक्ति का सहारा पपना है यह जो बावा लोग बिठें हुए हैं गुपत स्थानों पर सादू लोग है महावतार बावा उपर है और वी जो सादू लोग हैं जो बैठें उपर हैं जो तरंगिये रूप से आप तक मदब पहुंचा रहे हैं ताकि इ यह भी आप चलना चाहें तो आप इस मार्ग पर चल सकती है यह सबसे बैस्ट समय है देखिए दो रास्ते या तो डर के भाग जाए है या तो फिर खड़े हो जाए है मौत तो आज नहीं कल तो आनी है या लेकिन जीवन के लिए खड़े होकर लड़ना अपने आप में शक् दो ये ज्यान का सहरा लेजिए तट परता का सहरा लेजिए निगरता का सहरा लेजिए प्रकाश समय दो भागे मत ब्हुर्टी कोई योगी क्यों खतम करेगा कि आपकी बॉड़ी सर्टन तरीके से बनी हुई है सर्टन चीजों से उसको नुक्सान पहुंसता है और सर्टन चीजों से उसको पाइड़ा नियती है इस नियती में जिलों का जाना लिखा है यहां से जब बाहर जाएं तो डरी हुई आत्माई ना जाएंगे मजबूत जो इशर में लीन हो जिनकी जबान पर सिम्रंग हो वो अपने आत्म में यह जो नकारात्मक चेपना पैली हुई है इसको सकारात्मक में परिवर्ट प्रिवर्ट है सिंपल सी बात सुचे आपको याद भगाम में कहानी पड़ी थी शायद रोमन्स के बाहरे मुझे राव कि उनके नगरव पर आकरमण होता है और तीन सो सैने कि शायद यहीं स्टोरी थी यह स्टोरी कुछ दिफरेंट थी मुझे याद नहीं है कि सारे के सारे सैने कुल पर खड़े हो जाते हैं और एक एक लड़ते रहते हैं एक एक करके नदी का पुरा पूल तो रहते हैं और एक भी विक्ति को बाहरी सेना को नदी पूपार नहीं करने लिए इस तरफ नहीं आने लिए वह तीन सो के तीन सो पूल पर टेट हैं हमारी शक्ति हमारी एकता में चुप अभी वो क्या राव है डर और घबरहत के कारद अपने आपको बचान करना है कि विमारी जो दूसरी वेव अभी आई है मैंने पड़ा था कि यह सब्सक्राइब करता था और यकीन मानिए कि माहूल आप सभी भी जानते हैं कि अगर उतना बहाकुल नहीं है तो लोग डरे हो जबूँ है और मैं अभी चुकी मैंने आपको बताया कि करोना के समय पे मैंने बच्चों को नहियाल भेज दिया था अपने कि बच्चे काफी चोटे हैं बहुत दिक्कत थी बच्चों के लिए बच्चे चोटे हैं महां से लग रहना बहुत मुश्किल होता है चैशे में तो अभी मैं गाओ गया था अपको मेरे इं-लॉज से घर पढ़ता है वहां कर तो मेरे ख्याल से शायद ही ऐसा कोई गाओ ओ जहां पर लोग खांसी चीखना दला खराब होना ईसम्मारा ऐसे शायद ही कोई गाओ हो जहां पर लगाओं तो छोड़ दीजे आप शायदी कोई ऐसा घर बचा हो जहां के ना हो लेकिन फिर भी लोग वहां इसके डरे हुए हमारे हैं शेहरों में माहों ज्यादा करा है हम लोग ज्यादा डरे हैं क्योंकि वो लोग इन हालातों में अपने खेतों के काम कर रहे हैं लोगों के ज्यादा होता है तो बोडी की रेजिस्स्केविटिंग मवजूद है अ लोगों के यहां परिशानिया हो रहे हैं और कर समयलन भी क्रता है बहुत सारी चीजर चाहें तो वहां होने की बाद द्याथ रेट है वो इतना ज्यादा नहीं है लेकिन शहर में चुकि हम लोग जो हमारी महनत होती है वह फिजिकल लेबर उतनी नहीं है, हमारे जो लेबर होता है वह बेसिकली मेंटल लेबर जादा होता है and that's why our bodies are giving up, हमारे शहरीर उसलिए कमजोर है क्योंकि भीतर से है, हम शारीरिक महनत नहीं कर रहे हैं या एक लिमिट उनकी बॉड़ी को अंदर से मजबूत लगती है, चोटे-चोटे बच्चे में खेलते रहते हैं, बच्चों की रेस्टिविटी तो वैसे पी मौज़ूती है लेकिन बड़े लोग वहां पर देखे हैं बहुत बुज़र बुज़र। मेरे खुद की इनलास के यहां पर ती यहां पर था तो मैं कहुंँ सच कहुंँ, तो जादा सब को किक फील कर रहा था, बिकॉस हमारे हैं शहरों का माहूल काफी लिमिटे है, मतलब आप एक जगे बन जाते हैं, गाउं में गया तो खेतों में टहलना हो गया, इधर दर टहलना हो गया, तो यह फील फ्रेश एयर, आपको एक खुलापन महसुस होता है, उतना घवडाट नहीं वहाँ पर है, नहीं पर कोई ऐसी परिशानी नहीं फ्रेट होती है, तो हमें काफी रिलीफ मिला वहाँ पर जाकर, और बच्चों को भी मैं लेके आया, लखनो वापस आना पड़ा मुझे, क्योंकि यह भाई की लेकिन टाइफाइड है भी, विशब के दया से तल से उसको दिरी रिलीफ मिला शुबच हो गया है, लेकिन अभी भी हालत है, सीरियस है, कहने का तात्वर यह है, कि इन परिस्तित्यों में भी हमें सहरा जो है, उशक्ती का ही लेना चाहिए, क्यान का ही लेना चाहिए, सहरा जो है, ताकत का ही लेना चाहिए, डर को अगर पकड़ेंगे, तो डर सिर्फ घिराएगा, सिर्फ घिराएगा, डर आपको आगे में पराएगा, यहां तक कि अभी मैंने एक यह भी रिपोर्ट पड़ी थी, जहां तक मुझे ध्यान है, कि कोरोना में 60-70% of the cases of deaths हैं, वो डर दर की वजे से हो रहा है, इस्ट्रेश और फियर इतना ज्यादा लोगों के अंदर है कि बड़ी ओर्गं चां करना बंद गर भेते हैं, और बिर दर की वजे से काडियार स्थ रिट हो रही हा, इस भय को हमें मिलंके जीतना होऊ और ऐसे मे sãoριान बहुत सहरा देह सकता है, अ वो चीज़ें आपके सामने परें एक तरफ सिम्रन है विश्वास है ताकत है एक तरफ है जिसको पकड़ेंगे वही मजबूत होगा और वही आपकर तुम्ताव डालेगा तो आपने सुना होगा मन के हारे हार है मन के मते ना चालिये मन के मते हैं मन को जिधर ले जाएंगे अगर शक्ति की तरफ ले जाएंगे ताकत की तरफ ले जाएंगे ज्यान की तरफ ले जाएंगे सिम्रन की तरफ ले जाएंगे तो वहीं से आपको मजबूरते ने देदेए, वहां से आपको ताक में देए, और हम बहुत हद तक यह जो नकारात प्टा फैली भी है, उस से औरकांग दर सकी है, और कुछ समझ में आया हो या ना आया हो, मैं बिस तर परहते हैं, वह इतना ज़रूर समझ में आया है, आप अगर गुरू से मंत्र लिया है, तो आपकी एक एक श्वास जो है, वह सिम्रन में बिताने की कोशिश करें, उसको नश्ट ना करें, एक एक पल अपना सिम्रन में बिताने, जीवन का कुछ भी पता है, मगर आखरी सांस तर जो भी समय बिल्दा है, इसको यूटिलाइस करें गुरू ने जो मंत्र दिया है, बाकी चीजों से दिमाग हटा कर अपने मंत्र पर ध्यान रख दिया, जो आपकी दैनिक रिस्पॉंसिबिल्टीज हैं, वो तो आपको करनी ही पड़ेंगे, उनको करते रहेंगे, लेकिन आपको जो बाकी समय में जाता है, उसको सिम्रन में खर्च करिए, अपनी सांसों को सिम्रन में खर्च कर लिया, इनको बिना वज़े बेकार में जाता न। हैं आप लोग जानते हैं में महा तंत्र योग का साधत हुन, यह सादना महावत्तार बाबाजी के दौरा आई हुए है, अगर उनसे पहले भी कहूं तो ज्यूंत रिए उनके द्वारों ये साधुनाइं हुई है जो महात्तार भावजी के द्वारा होती हुई अन्य गुरुवों से होती हुई जिसमें जो मेरे गुरुवों के शंकला है पूनानंद परमांज दी जो सबसे पहले सिधाशन गहे तिद्वत वहां 5 साल रहे उसके ब सर्वा नंजी बी उनके साथ में नहीं देते ड़ी योग्य नहीं समझा हम अफगानिस्थान की तरफ चले गैसे उसके बाद उनका पुरा नंजी के बाद में भूमा नंजी कि संस्कृत के स्कॉलर थे प्रिंसिबल थे श्कूल के असाम कामाख्या में जो है काली घात में उनक जनार्दन जी जनादन जी ने इस साधना को आगे बढ़ाया। और जनारदन जी जी के बाद मेरे गुरू जी-डोक्टर रमेश परमांस, जिनका चित्रा पीछे देग रहे हूंगे। उन्होंने इसको आगे बढ़ाया मेरे गुरुजी भी कई बड़े जोगस्वक्त के नामचीन गुरु थे उनके साथ में उन्होंने समय अपना इस्पेंड किया इसमें कश्मीर शैविजम से लोग थे और पंडित गौकिनाद का विराज जी थे और वी बड़े साधू कुछ ताइम रहें उनके साथ समय को जी ने स्पेंड किया अपना और एक उच्छो कोटी के तंत्र योगी सादक्त अब कि साधना प्राफ्त करने के बाद में कि अब बहुत सारी चीज़ें के अर्क्रॉस गया मैं जो चीज़ें कल्पना करता था सिर्फ वो चीज़ें जानने समझने को मेरी उन चीजों की अनुभूती हुई मेरे जो गुरुजी के गुरु थे चनार्गन परमाज जी एक बात उन्होंने लिखी थी वह बात मुझे काफी बाद में समझ में आई जाके पहले वह बात में वैसे वैसे आपकी समझ उत्पन होती जाती है तो उन्होंने एक बात कही थी कि मैंने महसूस किया कि साधना के दौरान मेरे भीतर कुछ शक्तियों का विकास हो रहा था कुछ चीजों में क्लारिटी आ रही थी और बहुत सारी चीज़ें मेरी मन की इस्थिती के हिसाब स तो यह अधिती है वाली बात समझ में तक बढल्य सी प्लेटी की बात समझ में आगई लेकिन णोनों अधिया बहुत सारी स्थितीयां की मेरे मन के हिसाब सभालस ह advise ago पार नबी तब काई नर्द रहा कि लेकिन मैं साधना करता रहा तो सथीम तैसी आई कि मुझे बात समझ मे कि मिकि जब आप चेतना के इस तर उपरेटे करने लगते हैं बोडिली लिवल दब संस प में रहते हैं आपकी चेतना के विश्टार अहीं से मैं कि सपने में अगर अगर नियंको दिननी सकता कि ना है और यह सिर्फ महावतार बाबाजी के उपर ही लागू नहीं होता है यह और भी सादूर के लागू होता है अगर आप उनका चिंदन करते रहेंगे और में से ज्यादा पर्ज़ेरा सुख्ष मुख से आपको अपने जगत में अड़क्षन देते हैं तो मुझे यह बात समझ में आई जा के कि जैसे जैसे आपकी चेत्ना विकास के कही सतरों से बुजरती है जिसमें डर भी शामिल होता है जैसे जैसे चेतना को आप उच्छतम तल पे छूने लगते हैं उच्छतम बिंदू पे छूने लगते हैं वैसे वैसे आपके आसपास की परिस्तितिया भी आज़ा है कि कई बार तो ऐसा हुआ तो बताओं कि अगर मैंने चाहा ओविस्ली दिल से नहीं चाहा लेकिन अगर मन में मैंने सोच लिया कि शायद अब इन दिनों में विस्तरवे पढ़ने वाला हूँ तो कुछी दिनों पर विस्तरवे पहुच करें, आसपास की बहुत से ऐसी परिस्तितिया है जो मेरे मन innovative Sachen जब भी मैंने सोचा की मैं मतलब ऐसी अस्टिती में हूँगा या परिवार में इस अस्टिति में अlar Edgy Female कि सब्सक्राइब कि इवन दो चार वार तो ऐसा हुआ कि मैंने सोचा कि मेरी आर्थिक स्थिति इतनी खराब हो रही है घर में खर्चे चलाने को ला ले पाल जाए तो यह अप्ता है कि यानि कि आपकी जो चेतना की अवस्ता है वह आपकी मन के इस्थिति के हिसाब से जैसे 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 आपकी चेतना प्रडार होती जाएगी साधना के माध्यम से जैसे जैसे आप मजबूत होते जाएंगे चीज़ें आपके नियंत्रण में आती जाएगी और तब यकीन मानि है आप को जीवन में गोगों के लिए बोगा गया है जो चीजेност के लिए बेजा गया है वह सारी चीजर में अब समझना शुरू करदे के और शाय buddies है आप नहीं पढ़ेंगे किसी तकर नहीं पढ़ेंगे लोगों को बताने के चकर में कि ये हो जाएगा आप और रास्ता दिखाना चाहेँ ट detail अगर कि सी बंदूग से किसी का शिकार किया जा सकता है जो सामने वाला प्राणी यहां तक है तो आप से उसको मेकैनिकम बताना चाहे कि बएए यह बंदूग इस थरह से चलाना सीख्लो साधना पूसें क्साधना क्रिपा सब्सक्राइब ऑई कर आसी तरह से तो वो मना इस्थिती पहले आपको प्राप्त होगी जब बंदुक पकड़कर आप उसको कही बार प्रैक्टिस करेंगे उसी तरीके से साधना केस्तर पर जब आप चेतना के उस बिंदू को बार बार चुएंगे जहां से आप आप नहीं रह जाते आप अपने आप से बियॉं अगर आप दीक्षे लेना चाहते हैं तो आप वरुन से संपर्क कर लिजेगा वरुन मेरे शेश्य भी है सयोगी भी है 9873361918 नमबर है 9873361918 तो आप वरुन से संपर्क कर सकते हैं वर्टसप के माध्यम से संपर्क करिए कि कॉल मत करिए क्योंकि वर्किंग प्रोफेशनल है शायद कॉल पर आपको जवाब ना दे पाएं लेकर अगर आप मेसेज करेंगे तो आपको 24 दिंटे के अंदर मोस्ट प्रभबली 24 दिंटे के अंदर वह को रिप्राइब करते हैं तो जो गुरू है वो आपको मेकानिजम बता देता है मेकानिजम प्रैक्के साथ को करता हुआ कि मेरे गुरू ने ऐसा नहीं कि मेरे साथ बैठ कर मुझे साथ में करा है और जो मेरे गुरू जी के गुरू थे जौनार्दन जी मुझे हलाकि बहुत ज्यादा जानकारी तो नहीं है हो सकता है कि और ऑनने की से साथ साथ बैठ बहुत कुसे सानित में ज्बा नाखर छोरा चोरा और उन्होंने ज़ादा तर समय अपना जो समय है वो जनारदंजी के साथ त्विताया रिशिकेश में एक बात लिखते हैं कि श scheint जनारदंजी कि अगर आप इसी इंसानी तल से बैट कर जो है बात को गुरू को समझने का प्यास करते रहेंगे तो ना गुरू की शक्ति को समझ पाएंगे ना गुरू की बात को समझ पाएंगे आप बस अपने हिसाब से अपने लिए मटेरियल जूड़नेंगे कि इसको बुराई करनी है इसके कपड़ों के लिए बुराई करनी है वह आपका चुनाव है उसमें कोई बादा नहीं है मगर उससे कोई लाव नहीं है आपको परमेला करें लाव आपको वही होगा जब आप अपने आत्मा को और इन्हेंस कर सकते हैं कि गुरू के द्वारा दी गई दिख्षा के लिए क्योंकि गुरू को इंसान गुरू को जो है घेजा तो इंसानी श्रीर में गया है लेकिन इश्वर ने उसको बेजा ही इसलिए है कि वह आप तब उस मेकैनिजम को पहुंचा सके कि जहां पर आप इनसान से देव कुलत हो जाएंगे समाधी को एक्स्प्लेइन करने से कोई फाइदा नहीं होगा उसको जब तक अन्भाव नहीं करेंगे तो तक अन्रेस्टेंग नहीं जाएगी मैं उसके बाहरी लक्षन बता सकता हूं लेकिन वह बाहरी लक्षन बाकी ल नहीं लगेगा नहीं है उसमें नहीं नहीं है वो जब आप अदमोत कर लेंगे तो आपको पुछ समझ कर आए उसको बता कि कोई फाइदा नहीं है आपको सिच बता कोई बात मात रजाए इसमें नहीं है नहीं लेकिन जब उस मौत के अनभव से आप उस मृत्यू की समझ में आजाएगा कि वो चीज क्या है उस चीज को समझ में ज्यादा मत पर एक्समिनेशन उतना समझ लीजे जितना काम आजाएगा जैसा ही मैं आपको कुछ बताऊंगा आप बस उससे को रिलेट करना शुरू कर देंगे कि अच्छा ऐसा होता होगा यह चीज मेरे साथ ह हो सकता है आपके साथ किसी और तरह से बडिक हो नहीं है आप कुछ और लेकर बढ़ता है हाला कि संभावना यही है कि अगर मेरे देर हुए रास्ते पर चलेगे तो आमोमन होगा वही जो होता है जो बाकि गुरूं के साथ हुआ लेकिन फिर भी क्यों पहले से प्री समय की वैल्यू की हो ही अगर समझना है मैं आपको चोटा सा एक्जामपल बताता हूं कि कई बार काफी बेवकुफिया हो जाती है जी हो चोटी-चोटी बेवकुफिया हो जाती है मुझे याद है कि जब मेरे गुरू जी में शरीर चोड़ा तो मैं दिल ली गया था तो एक केमरा आपको याद होंगे पहले आते थे जिसमें रील लगाई जाती थी खोड़ाइक वाले तो वह कैमरा था में मांगे ले गया तक इसके मेरे पास तो नहीं था तो मैंने सोचा था कि गुरू जी की लाश्ट टाइम की फोटोग्राफ कि यहां से रोते भी लगते जो है तो मेल पकड़ी जिल्ली पहुंचे वहां देर हो चुकी थी उसी वक्त वो गुरू जी का शरीर आ गया तो कि होस्वेटल में एडमेंट थे सरगंगा राम में लाश्टाइम में एंसीडी की गाड़ी आई थी में रिखा से शरीर आ गया मैंने जाते वक्त यह सूचा था उ कि अईसा संयोग बना कि निगम बहुत भाट जाते वक्त तक भी मुझे कैमरे का रोल नहीं मिलता है और गुरू जी के अंतिम वक्त की फोटों जो उनके अंतिम अंतेश्टी क्रिया की जो फोटों थी वह हमेशा के लिए चलिए क्योंकि जब रोल ही नहीं मिला तो फोटों का से और अस वक्त वह वाले कैमरे होते नहीं कि यह मोकियां 33 10-35 के जमाने की बात है का लोगों के पास वो बड़ा वाला फॉन हुआ करता था लेकिन वह बहुत लिमिटेड लोगों के पास मतलब नहीं ले पाया वह हमेशा किले चलिए कि थोड़ी सी टीस रह गई मन में कि शायद थोड़ा कि पहले कर लेता है तो इस मृतियां रह जाती उनकी लेकिन वह काल करें सो आज कर आज करें सब्सक्राइब अब पर ले प्ल में प्रले होएगी बहुरी करोगी कि नहीं लेता है और और वो कभी नहीं मिलेगा मैं भी म आज़िया है हम्ते मती वो बो सिर्फ यहीं पर बसकर रहे गए हैं लेकिन वह प्रिजिकल तलब नहीं मिलता जीवन में जो भी अफसर मिल रहा है शुर्ण करने का दूसरों के चक्कर में बहिए भरबान मेरी पत्नी नहीं करने देती मेरा पती नहीं करने देता मेरे प्र ज अपने चेतना करिए चाहे कुछ भी हो जब चाहे हैं कि अपको जहां से लगता है कि आपके अध्यात्मी उन्नती हो सकती है आप वहां बढ़ जाए लेकिन अपनी इस चेतना का विस्तार जरूर करो क्योंकि यह मानलो यह मिट्टी लेकर वैठे वह आपके यह सुपुर्दे खाक कर भी जाएगी यह पंच सत्तत्रों में दिलीन हो जाएगी उठा के लकडी पर जला के रख दिया जाएगा माता है फिर भटकते फिरो इपर फिर नया गरब भूलो ठीक है फिर से वही कहानी आए जब तक बोध होगा पहले तो अबोध रहोगे जब तक चीने समझ भी नहीं आएंगी जब बोध आउना शुरू होगा तो बोध में सबसे पहले सांसारिक बोध की अवस्ता को प्राप्त होने लगते हैं अब बोध से जब बोध की बात कर आध्यात्मी बोध की बात नहीं करते हैं तो सबसे पहले तो सांसारिक बोध होता है तो आप उसी में पसना शुगर होगा तो बड़े हुए मावाब ने डिमिशन करवा दिया स्कूल में व नहीं और सुगा अघजा में इसके बीच में बहुत सारी चीज इब मौद है कि आप से जो जुड़े लोग हैं कोई बिचल गया कोई चला गया जैसे मेरा बहुत खास मित्र था है कि खास क्या मतलब आप यह समझ लिए जिसे नाथ-काटी रोटी कहते हैं मतलब कि 24 गंटे में से 18 गंटे का साथ था है कि प्रोफेसर था जौनपुरी में अश्टी में साल पहले की बात है चालिस का तखरीवन मैं होने वाला हूं तीस के अटाइस-टाइस-टाइस-टाइस की बात कर चाहिए है कि इस रास्ते में बहुत सारे लोगों से बिचलते ही दाएंगे दीरे-दीरे मिलना बिचलना आदब बन जा लेकिन हम यह बूल जाते हैं कि एक दिन अपने आप से पिचलना पहला है यह जिसे बहुत मान के बैठा हूँ है जो शेरी का बहुत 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 ज़रूरी है बहुत बहुतिफों हुए हुए अभूलतकु संसार में हरो अपना बाहली आ आतुम करेंगे नहीं करेंगे। और अगर आपका भाग्य बाग्य अपनŏ को दिलवाया जाना तो आप करवाया जानाओ आप कर्म को अमाद्वियुआ मिलना ह करना परक्ता है बहुत हिए बने स्थ निहां सब्स्कारी नहीं है नहीं है यह लेकंने मुफ्री के लिए प्रॉ 야 अगर आप गुरू की शक्ति को समझना चाहते हैं गुरू जो पीड़ा आपके लिए लेता है गुरू जो कश्ट आपके लेता है उसको अगर समझना चाहते हैं तो फिर कहीं जुबना पड़ेगा दिन से शायद पता नहीं कितने लोगों को विश्वास होगा या नहीं होगा ऐसे कहीं लोग हैं आप में से जिनके जीवन के कुछ बुड़ी परिशानियों को मैंने अपने उपल लिया और पिछले एक साल में मेरा चार-पांच बार वास्पिलाइजिशन होगा लेकिन ये वो समझ सकते हैं जो गुरू की शक्ति को समझना चाहते हैं कि मजबूरी हो जाती है क्या को उपर वाले ने सब पेड़ना मारा हुआ है कि भाईया तुम्हें जिम्मेदारी लेनी है और मैं उस जिम्मेदारी से बाहर नहीं सब्सक्राइब कि अगर कोई समझना ही चाहता है कि जीवन की वैलीव क्या है एक साधक है बच्चा ही है नाम भी बता देता है उसका किशन नाम है अलावाद से एक साल से लगजाता तकरीब जिम्मेदेगी मौत से जुग जाया है सांस लेने में दिकत है अभी मेरी ख्याल से ठीक हुई गय उससे पहले से काफी लंबे समय से वो परिशान चल रहा था सांस लेने में बहुत दिकत हुई थी अग्मेदोरा तो अफटल में बहुत दिकत हुई तो लाश्मरस ने मुझसे कहा कि गुरू जी अब जिन्दगी रहे या ना रहे मैं अपना समय बस साजना गता हुई मुझ जो इनसान इस चीज पर उताराता है ना तो जिन्दगी रहे या रहा डरहा है बुद्ध क्यों कामियां ही जिन्दगी करले रहे हैं जाना है तो इसके रास्ते करें आपके पास बहतर वेज़डम है कि मैं अपना विज्टम अपने लिए चला सकता हूं कि मेरी शायद कोई बात आपके काम आ जाए कि जिन्दिकी को यह जाया मत चलते हैं इस घबराहट के माहुल में भी ना इस तरह के माहुल में पीछे मत रखिए जिन लोगों ने साधना ले रखिए हैं कि साधना करना चाहत पुसादना ले लिजिए लगे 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 लिए तो पुद्रत ने मौका दिया है कि आप का ध्यान सिर्फ सिम्रन की सरवत हो सके इसको आप दो एंगल से देख सकते हैं एक तरफ नकरात्मक शक्तियों ने आपके जीवन में डर को गेज दिया है अब आप इस दर्ग को पक अथान का मौका मिल्दा एफ सक गर से बाहर निकल ले का मौका मिल रह दुख कि नहीं होता कि सब्सक्ते हैं मन भाइब और हम इस ता महारे वह क्यों Yeah लगत बात यह है कि आज के समय के हिसाब से ऑक्सीमेटर को चेक करते हैं अगर हमारा श्वास लेने का ढग सही हो तो सब के जरूरत ही ना श्वास कैरी कि नौर्मनी जो लोगे सुन रहे हैं या समझ रहे हैं श्वास गहली लेना चाहिए जतनी ले सकते हैं और मेरी साथना से यह होगा कि अगर आप नियमित रूप से करते रहेंगे तो आपकी श्वास को श्रास गहरी जाना मतलब फेपनों तक 100% oxygen पहुंचना oxygen पहुंचने क्या मतलब है कि आपको आत्म बल मिलना है कि आपको शारीरी ग्रूप से आत्म बल मिलना आंतरी ग्रूप से आत्म बल मिलना और अभी जो सादक जो भी करोना पॉलिति हैं मैं आपको कोई remedy नहीं देने जा रहा हूं हें सिर्फ इतना कहर रहा हूं हिंमत रखने गया गुरुपे हम्मद रखे बावजी के आ साधना पर हममत Aa कि मेरे सामने परिशानी आई और कीी पूरी पृप्रीबार के यह हिंमत कहा आप यह हिंमत कहा से आते हैं कोई नहीं कि पॉजिटिव स्टेट्मेंट्स पॉजिटिव वर्ड आपको थोड़ा रिलीव थेंगे थोड़ा आराम देंगे आपको इम्मत बनी करें लेकिन जो सबसे बड़ी हिम्मत मालिक तूने भेजा है तू देख मुझे मैं तुछ से मांगता हूं अपना जीवन और अगर यह ज आदा जीवन को सार्थक कर के दिखाऊंगा ऑफ से जीवन में जो भी तय किया है करने करें का करूंगा जीवन को सार्थक कर दिखाऊंगा अपने उच्चतम बिन्दू तक पहुंच कर रहूंगा उससे पेले यह शेरीशन नहीं चोड़ूंगा यह मेरा प्रड है इस तो आपको बताया जा रहा है वह सबापको करना पड़ेगा ठीक है उस से इमध भी बनती है फार्दा होता है लेकिन जो अपना आत्म बल आत्मा का बल इसको आप बढ़ाईए पल पल सिमरन करिए डर के मत करिए उसके प्यार में करिए उसके प्रेम में करिए कि मालिक कुछ भ मैं तो तुझे याद करूंगा मैं डर के नहीं जाओंगा कुछ दिन ध्यान करते हैं तो जब-जब कर सकते हैं तब तक करिए यह शंकला चलती रहेगी यह आपके प्रारब्द कर्म है जो आपको बार-बार रोकते हैं यह आपका मन है जो आपको बार-बार रोकता है और यही भटकाता है आपको इदर बर कितना भी करम तूटे जब जब तूटे उसको फिर पकड़िए फिर उठाइए जब तक कि यह करम बद्ध नहीं हो जाता है यह करम तूटेगा अगर यह करम स्पॉंटेनियस हो सकता नैचुरल हो सकता तो आप भी महावतार बाबा होते आप भी कभीर होते आप भी रविदास होते आप भी मीरा होते क्रम ना तूटे यही तो प्रयास करना है आपको जिस दिन आपका क्रम तूटना बंद हो जाएगा आप भी चेतना की उसी ले में शामिल हो जाएंगे जिस ले में ये बड़ी बड़ी हस्तियां शामिल हों उसी ले को पकड़िये और जीवन से घबराईये नहीं, डरिये नहीं, मृत्यू से जादा कुछ नहीं हो सकता है, एक बाद ध्यान रखिए, मृत्यू से बड़ा उसका भै होता है, जब मृत्यू आनी ही है, तो भै से क्यों फेस करें, जब बीमारी आनी ही है, तो भै से क्यों को फेस करें कि मैं नहीं कहता है कि आप 100% काम्याब हो जाने इस चीज में कि एक तरफ मौत का डर लगा हुआ है और दूसरी तरफ आप एक बन सकाराफ मत होगे खेले में हिम्मत हिम्मत रखने की बस्कुशिश करें अपने आपको मजबूत रखने की कोशिश करें जितना आप अप्तिम सत्य यह मान के चलिए कि मौत से ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता है और मौत कि अजय देखिए मैंने कहा आप से की गुरू आपको मेकैनिजम दिखा सकता है कि परिशानी ऐसा कोई भी नहीं है जिसके जीवन में परिशानी ना हो किसी को किसी रूपने है किसी को किस परिशानी बड़ी होती है यह नहीं कहा जा सकता कि मेरी परिशानी बड़ी है और किसी और की चोटी है हर किसी को परिशानी अपनी बड़ी लगता है मैं मानता हूं कि आपके जीव में जो भी गुजर रहा होगा आप इस परिशानी है लेकिन ऐसे में कि सादू संतों ने एकी बात तो पही है कि जब परेशानी आये तकलीफ आये तब भी सिम्रन करो और जब खुश हो तब भी समर्ण को समर्ण है क्या लगातार याद रखना कि एक दिन मिट जाना है कब हैं तो गढातार याद रखना कि एक सफ्था है जो चला रहे शेत् वहां था देखे शृवșit कैसे चल को किसे शायिक प्रशु के शेयगे सब्सक्राइब आप ठीक है आप वुकल कॉर्ड से बोल रहे हैं आखे चल रही है कोरोना है यह है वो है आप देखिए ना क्या चितना है जो आखरी में इतना ही कहूंगा अपना ध्यान रखें महाशक्ति आपके रक्षा करें आपके जीवन में शुक्ता हो मेरी इश्वर से प्रातना है और आपको आत्मबल मिले जीवन में जो भी कठिनाया आ रही है उनको फेस करने में जो लोग महातंत्र योग की साद्ना में दिक्षा लेना चाहते हैं वो वरुन से संपर्क कर सकते हैं 9873361918 नंबर है उनका वाट्सअप करें कॉल ना करें कि मुस्ट डॉबली 24 गंटे में वह आपको जवाब देंगे अगर किसी परिस्तिती में नहीं है रही है ए मेरी तरफ से सभी सादकों को बहुत प्यार बहुत आशिरवाद और आप सभी के लिए बहुत बहुत प्रात्ना मैं आप सभी के लिए प्रात्ना करता हूं कि आप अपने जीवन में सुखी रहें और आपका जो भी गंतव्य है जीवन में वह आपको हासिता बहुत बहुत प्राणाव धन्यवाद